Hey guys, welcome to my channel. Guys, आप देख रहे हैं अपना चैनल Rekha Creation. गाइस, आज की वीडियो में हम देखेंगे पुराने ब्लाउज से नाप लेके नए ब्लाउज की कटिंग और stitching कैसे करें, नया ब्लाउज हम पुराने ब्लाउज से नाप लेके कैसे तैयार करें, यही चीज़ हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये हमारा मेन फैब्रिक और अस्तर है और यहाँ पे ये हमारा पुराना ब्लाउज है जिसके मेजरमेंट हम लेके इस ब्लाउज की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमको पुराने ब्लाउज़ का नाप कैसे लेना है ये मैं बहुत ही आसान तरीके से ए टू जेड इसका समझाऊंगी आप लोगों के साथ। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले इस प्रकार से इसको अच्छी तरह से फैला लेना। अगर ज़्यादा सिकुड़ा हो तो आपको प्रेस भी लगा लेना है, इसमें ज़्यादा वो मतलब चुने नहीं होनी चाहिए, मतलब पूरा नाप आपका क्लियर आए। तो आपको इस प्रकार से देखिए, सबसे पहले लंबाई का ब्लाउज़ का नाप लेना है। तो हमने ब्लाउज़ को इस प्रकार से फैला लिया पीछे की साइड से। जब भी आप ब्लाउज़ की लेंथ नापें तो आप पीछे के साइड से नापें। तो इस प्रकार से हमने उसको पलट लिया है ब्लाउज़ को और यहाँ हमने इसको अच्छी तरह से ऊपर से नीचे पूरा टाइटली पकड़ लेंगे। देखिए इस प्रकार से हम पूरा फैला लेंगे। इसके बाद हम शोल्डर से रखेंगे इंची टेप को और नीचे तक लेंगे, ये कितने में रेडी हुआ है। तो एक हम यहाँ पे पेन और कॉपी भी रख रहे हैं कागज़, जिस पे हम बराबर में नोट करते जाएंगे। तो यहाँ पे जो इसकी जो रेडी लेंथ आ रही है वो तेरह इंच ही आ रही है, लेकिन तो मेरे को यहाँ पे थोड़ा सा इसमें कस्टमर ने बोला है कि लंबाई थोड़ी सी बढ़ा लेना, तो मैं इसको चौदह इंच के लेंथ में बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ जो लंबाई लिखा है चौदह इंच नोट कर लिया है। अब हम लेंगे कमर की साइज़। तो कमर की साइज़ के लिए आपको इस प्रकार से सारे नाप आपको टाइटली इस प्रकार से खींच के ही लेने हैं। तो यहाँ पे देखिए आ जा रहा हमारा डबल में चौदह इंच, मतलब ये हमारा अट्ठाईस इंच है राउंड में। तो कमर हमारी अट्ठाईस इंच यहाँ पे है मेजरमेंट में। चेस्ट हम देख लेंगे तो चेस्ट आप आगे वाले साइड से नापिए, क्योंकि पीछे वाले साइड में डीप गला होता है तो वो खिंचाव होता है। यहाँ पे आप आगे वाले गले में देखिए तो यहाँ पे ये हमारा आ रहा है साढ़े सोलह इंच, पौने सत्रह इंच के करीब में आ रहा है। तो ये तैंतीस से चौंतीस के अराउंड में ये हमारा चेस्ट है। तो मैं यहाँ पे तैंतीस ही लिख रही हूँ, तैंतीस इंच का चेस्ट आ गया। इसको एक बार हम हुक को ओपन करने के बाद हुक वाली साइड से नाप लेंगे। तो हुक वाली साइड से मैं नाप रही हूँ तो यहाँ पे देखिए हमारा साढ़े आठ इंच आ रहा है। ओके, तो साढ़े आठ का मतलब हो गया कि सोलह, साढ़े सोलह आया, तो तैंतीस इंच ये हमारा फोर्थ में आ जा रहा है। चेस्ट इसका तैंतीस इंच है। अब हम क्या करेंगे कि एक बार ओपन करके भी इसका नाप ले लेंगे। कमर का भी हम एक बार क्लियर कर लेते हैं कि फोर्थ भाग इसका कितना है। तो फोर्थ भाग इसका सात इंच ही है, डबल में चौदह था तो फोर्थ में ये हमारा टोटल जो राउंड में आएगा ये अट्ठाईस इंच कमर है। और आपको जब भी कमर नापें तो आप हुक वाली जो हाई वाली पट्टी होती है उसको छोड़ के नापें। जो बढ़ती पट्टी होती है हुक वाली पट्टी आपको कवर करना, लेकिन जिसमें हम हाई बनाते हैं वो वाली पट्टी हमको छोड़ के नापना है।
अब हम यहाँ पे गला देखेंगे, पीछे का, आगे का गला देखेंगे, बाजू देखेंगे। तो बाजू हमारी कितनी है, बाजू हमारी चार इंच रेडी आ रही है। कटिंग हम इसकी पाँच इंच से करेंगे, जैसा कि एक इंच मार्जिन का प्लस करके रखेंगे। बाजू का जो बॉटम आ रहा है मुद्दा, वो आ रहा है साढ़े पाँच इंच का। तो इस प्रकार से आपको अपने ब्लाउज का पूरा टोटल नाप लिखते जाना है। और बाजू की जो आर्म होल की गोलाई आ रही है इसको भी हम देख लेंगे। तो ये हमारी आ रही है सात इंच डबल में, तो सिंगल में ये चौदह इंच आ जाएगी। मैं सात इंच ही यहाँ पे, क्योंकि कटिंग भी तो हमको फोर्थ भाग से ही करना है मतलब। और यहाँ पे जो हमारा ये तीरा आ रहा है, तीरा जो रेडी है वो दो इंच है। तो तीरे का मेजरमेंट मैं अपने हिसाब से लूँगी कि किस हिसाब से डीप नेक में रखना है। यहाँ पे एक बार नेक की लेंथ ले लेनी है आपको, आगे और पीछे की दोनों साइड की। तो इस प्रकार से आप रखेंगे अच्छी तरह से और फैला के देख लेंगे। तो ये यहाँ पे सात इंच आगे का नेक आ रहा है, जो कि मैं सात इंच नहीं रखूँगी पर साढ़े छः इंच रखूँगी। कस्टमर ने बोला कि आप थोड़ा सा चेंज कर लेना अपने अकॉर्डिंग, तो मैं अपने अकॉर्डिंग मतलब नाप तो उन्हीं के रहेगा, लेकिन तीरा गला ये मैं थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंग रखूँगी। और तीरा मैं यहाँ पे डीप नेक पे साढ़े पाँच इंच ही रखती हूँ, जैसा कि आप लोग मेरे कटिंग में देखते हैं। तो यहाँ पे तो छः इंच लग रहा है, लेकिन मैं साढ़े पाँच इंच रखूँगी। पीछे के गले की भी हम लेंथ ले लेंगे। इसके पहले हम टेक्स्ट पॉइंट भी आगे से ले लेंगे। तो टेक्स्ट पॉइंट के लिए आपको शोल्डर से रखना है और नीचे जहाँ टेक्स्ट पॉइंट सेंटर जो आता है, देखिए तो ये सेंटर इसका आ रहा है। ये सेंटर यहाँ इस ब्लाउज़ में आठ इंच का आ रहा है, लेकिन जब मैं ब्लाउज़ का लेंथ बढ़ाऊंगी तो मैं इसको साढ़े आठ इंच या नौ इंच के करीब में दूंगी, क्योंकि मीडियम साइज़ जो होती है वो नौ इंच ही होती है। तो यहाँ पे हमने पीछे का नेक देख लिया, पीछे का नेक आ गया साढ़े नौ इंच का। और एक चीज़ आपको यहाँ पे नेक जब मेजर करें तो आपको ध्यान रखना कि आप तिरछे में नापें हैं तो तिरछे में ही कटिंग के टाइम भी नापें, सीधा अगर नाप लिए हैं तो आपको सीधा ही रखना, उसमें हाफ इंच का डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे मेजरमेंट में देखिए लेंथ ब्लाउज की चौदह इंच और जो है कमर जो है अट्ठाईस इंच की है, चेस्ट तैंतीस इंच का है, आर्म होल सात इंच का है, बाजू की जो लंबाई है रेडी वो सात इंच है, मुद्दा साढ़े पाँच इंच है और आगे का गला सात इंच है और जो गले की चौड़ाई वो ढाई ढाई इंच की आई थी तो पाँच इंच टोटल हुआ। पीछे का गला साढ़े नौ इंच का रहेगा। तो इसी मेजरमेंट पे हमको ब्लाउज़ की कटिंग करनी है। आप इसको मान के चलिए कि चौंतीस इंच चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग हम ब्लाउज़ की कटिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने अस्तर को ले लिया, अस्तर को इस प्रकार से हम फोल्ड कर लेंगे। आपको मेजरमेंट लेने में कहीं पर भी अगर कोई प्रॉब्लम हो, डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं सारे कमेंट रीड करती हूँ और उसके रिप्लाई भी देती हूँ। यहाँ हमने इसको इस प्रकार से फोल्ड कर लिया, चार फोल्ड। फोल्ड आपने देखा मैंने कैसे लिया, तो फोल्ड हमको कैसे लेना है, चार फोल्ड हमको चेस्ट का फोर्थ भाग उसमें दो इंच प्लस करके इतना फोल्ड आपको इस फैब्रिक में रखना है, चार फोल्ड जो लेंगे।
तो हमने यहाँ पे साढ़े आठ इंच चेस्ट का फोर्थ भाग, दो इंच प्लस किया, साढ़े दस इंच का फोल्ड लिया। अब हम ऊपर से लेंथ का निशान लगाएंगे। तो लेंथ की निशान हमने पंद्रह इंच पे लगाया, तो नीचे से हमारी बाजू देखिए यहाँ से निकल जाएगी क्योंकि बाजू छोटी है। अगर आपको लंबी बाजू इससे निकालनी है तो आप साइड वाले फैब्रिक में जो फैब्रिक बच रहा है वहाँ से निकालना। अब हम ब्लाउज़ की लेंथ रखेंगे। तो ब्लाउज़ की लेंथ हमने चौदह इंच रेडी रखना, तो एक इंच प्लस करके निशान लगाएंगे। जैसा जो भी आपकी रेडी लेंथ हो उसमें एक इंच प्लस करना है। हाफ इंच ऊपर का मार्जिन जाएगा, हाफ इंच नीचे का। इस प्रकार से लंबाई निकाल लेनी है आपको। अब हमने यहाँ पे नेक की चौड़ाई रखनी है। नेक की चौड़ाई मैं यहाँ पे सवा दो इंच रखूँगी क्योंकि डीप नेक है तो मैं अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा इसमें चेंज करूँगी, तो मैं सवा दो इंच रखूँगी। तीरा साढ़े पाँच इंच का रखूँगी। आगे का गला मैंने यहाँ पे साढ़े छः इंच का रखा है, ठीक है। लेकिन नीचे की चौड़ाई गले की मैंने यहाँ पे ढाई इंच ही लिया है। नाप लेते समय हमने देखा था ब्लाउज़ में ढाई इंच ऊपर भी है, लेकिन मैं यहाँ पे ऊपर सवा दो इंच लूँगी, नीचे ढाई इंच का लिया है। और राउंड शेप इस प्रकार से एक बार हाथ को एक जगह टिकाते हुए इस प्रकार से चौक को घुमा लेंगे तो अच्छी तरह से हमारी राउंड शेप आ जाएगी। तीरे की शेप देने के लिए हम नीचे एक बार और इस लाइन को सीधा कर लेंगे निशान लगा के साढ़े पाँच इंच का। और आर्म होल हम कितना रखेंगे, आर्म होल भी हमने साढ़े पाँच इंच ही यहाँ अभी रखा है। ओके, इस लाइन को हमने सीधा कर लिया। अब आर्म होल की गोलाई हमको कैसे देनी है, तो यहाँ पे हम आर्म होल की गोलाई के लिए दो निशान लगाएंगे, एक पीछे वाले पार्ट के लिए, एक आगे वाले पार्ट के लिए। बहुत से जो लोग बिगनर्स हैं वो लोग यहीं पे प्रॉब्लम हो जाती है उनको कि दोनों आ, साथ ही कट कर देते हैं, चाहे पीछे वाले पे या फिर आगे वाले पे। तो आप ऐसा ना करें, आपको दो निशान लगाना, एक फ्रंट पार्ट के लिए जो एक इंच के राउंड पे होगा, बैक पार्ट के लिए डेढ़ इंच के लिए। तो इस प्रकार से हमने दोनों निशान लगा लिया है। कटिंग के टाइम आपको इसको ध्यान रखना है कि पहले जब आप दोनों पार्ट साथ ही कट करते हैं तो पहले बाहर वाला राउंड का जो शेप है उस पर कट कीजिए, बाद में आपको फ्रंट पार्ट की कटिंग यहाँ से छांट लेनी है। तो हमारा दोनों शेप इस प्रकार से देखिए आ गया है। ये हमारा अंदर वाला जो है आगे वाले पार्ट के लिए, जो पीछे वाला है वो पीछे वाले पार्ट के लिए। तो ये हमारे दो शेप आ गए हैं। अब हमको यहाँ से देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पे हल्का सा डाउन किया है। जो हमने निशान लगाया था आर्म होल का उससे हमने थोड़ा सा डाउन कर दिया, हाफ इंच से भी कम है, मतलब क्वार्टर इंच है। अब हमको टेक्स्ट का निशान लगाना, यहाँ पे मैंने नौ इंच पे लगाई और गले के साइड से हमने यहाँ पे देख लेंगे कि ये सॉरी चार इंच होना चाहिए चौंतीस इंच चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग। और वहीं से हमने एक टेक्स्ट पॉइंट लगा के डेढ़ डेढ़ इंच माइनस कर लेंगे। एक हम गले की साइड लाएंगे मेन टेक्स्ट से हमने जो डॉट लगाया चार इंच पे, वहाँ से डेढ़ इंच डाउन करेंगे सारे टेक्स्ट चारों। तो देखो नीचे वाला भी मैंने डेढ़ इंच डाउन किया, गले की साइड का भी डेढ़ इंच डाउन किया और एक आर्म होल में जाएगा उसको भी हम डेढ़ इंच डाउन करेंगे इस प्रकार से। और जो कमर की साइड में जाएगा वो टेक्स्ट पॉइंट हमारा कितनी दूरी पे लगेगा, तो हमने ढाई इंच पे एक निशान लगाना है, वहाँ से फिर सेंटर वाले टेक्स्ट पॉइंट से इस प्रकार से मिलाना है। सेंटर से हमको डेढ़ इंच छोड़ते हुए लाइन को ड्रॉ करना है। यहाँ पे हमारे दो टेक्स्ट पॉइंट जो होंगे वो चौड़े होंगे, एक गले वाले यहाँ से और एक नीचे से, और दो कमर वाले और आर्म होल वाले पतले रहेंगे। यहाँ पे हमने कमर जो भी आपकी चेस्ट की साइज़ है उसका फोर्थ भाग यहाँ पे लगा लीजिए और कमर में आपको एक इंच टेक्स्ट पॉइंट का रखना होगा, जो टेक्स्ट लगता है उसका एक इंच ऐड करके रखना होगा। तो यहाँ पे हमने आठ इंच पे नीचे कमर का लगाया और साढ़े आठ इंच पे ऊपर लगा के इस प्रकार से फिटिंग वाली लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ हमारी फिटिंग की लाइन आ जाएगी। डेढ़ इंच दो इंच जो भी आप मार्जिन रखना चाहते हैं उस हिसाब से मार्जिन वाली लाइन यहाँ पे कंप्लीट करके इसकी कटिंग कर लीजिए। इसी पैटर्न पे हम इसकी कटिंग कर लेंगे। आर्म होल की कटिंग आपको यहाँ पे ध्यान से बाहर वाले पे ही करना होगा। अब हम यहाँ पे एक नेक पे सेंटर में कट लगा देंगे, गले की चौड़ाई पे कट लगा देंगे, जो फिटिंग का निशान है वहाँ पे हम कट लगा देंगे और एक कट हम लगाएंगे यहाँ नीचे वाले टेक्स्ट पे। तो अब हमको शोल्डर से इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद जो बीच वाला पार्ट है अंदर का हम निकाल लेंगे, ये पीछे वाला पार्ट हो जाएगा और जिस पे हमने मार्क लगाया ये हमारा फ्रंट पार्ट है। अब हम इसमें जो चेंज करना है इसको अब फिर से करेंगे। तो यहाँ पे हमको सबसे पहले आर्म होल को डाउन कर लेना है, गले की जो हमने निशान लगाया इसको कट कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट का जो डाउन है हो गया। अब हमको टेक्स्ट पॉइंट देखना है तो टेक्स्ट पॉइंट हमने दोनों साइड पे ले आना है, लेफ़्ट और राइट दोनों पार्ट पे ले आना है। तो इसको हम जगह जगह इस प्रकार से पहले तो दोनों पार्ट हमने यहाँ से कट कर लिया। कट करने के बाद हम इसी कैंची से इस प्रकार से थोड़ा सा गड़ा के निशान बना लेंगे। जब दूसरे पार्ट पे हमारे निशान बन जाएगा तो हम उसको इस प्रकार से कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए गले की साइड का हो गया, ये आर्म होल का हो गया और ये वाला कमर की साइड में आ गया। एक पॉइंट हमारा यहाँ पे नीचे आ जाएगा। तो ये हमारे दोनों पार्ट के कंप्लीट टेक्स्ट पॉइंट हो गए हैं। अब हमको देखिए इस प्रकार से हमने ओपन कर लिया तो ये हमारे देखिए दोनों साइड आ गए। ये हमारा बैक पार्ट है। बैक पार्ट के नेक की कटिंग मैं अभी नहीं करूँगी, स्टिचिंग के टाइम ही करूँगी, क्योंकि यहाँ पे मेरे को डिज़ाइन क्रिएट करना है तो बाद में मैं कर लूँगी। टेक्स्ट पॉइंट का निशान लगा लिया हमने। अब हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो स्लीव की कटिंग हमारी जो रेडी लेंथ थी चार इंच की थी, तो हम इसकी कटिंग पाँच इंच से करेंगे। तो ये हमारा हाफ इंच ज़्यादा है, हाफ इंच हम आगे से इस प्रकार से कट कर लेंगे। और जो इसकी जो भी आपकी स्लीव की लेंथ है उसमें एक इंच मार्जिन करके आपको कटिंग करनी है। तो डाउन के लिए हमने, वैसे तो मैं ढाई इंच पे निशान लगाती हूँ, लेकिन इस पुराने ब्लाउज़ में थोड़ा सा डाउन कम है आर्म होल का, तो मैं उसी के अकॉर्डिंग करूँगी। तो यहाँ पे मैं दो इंच का ही डाउन लूँगी। देखिए ये रेडी में ढाई इंच है, तो मैं यहाँ पे दो इंच का डाउन लूँगी क्योंकि कस्टमर के हिसाब से ही चलना होता है। तो यहाँ पे मैंने दो इंच का डाउन के लिए एक लाइन लगा लिया और लाइन पे हमने आर्म होल का गोलाई देंगे। तो आर्म होल हमारी जो है चौदह इंच थी, उसका हाफ हमने निशान लगा लिया, डेढ़ इंच प्लस में मार्जिन रख लिया। इस प्रकार से आर्म होल की गोलाई दे देंगे हम। फ्रंट आर्म होल की जो क्रॉस कटिंग करते हैं हम, उसकी कटिंग मैं स्टिचिंग के टाइम ही करती हूँ। मुद्दे की जो साइज़ है, मुद्दे की साइज़ का निशान लगा के इस प्रकार से फिटिंग का निशान लगा लेंगे। बाजू की कटिंग हम इसी पैटर्न पर कर लेंगे। गाइज आपको वीडियो में कहीं पर भी अगर डाउट हो रहा है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं सारे कमेंट रीड करती हूँ और उसकी रिप्लाई भी देती हूँ। यहाँ पे मैंने फ्रंट पार्ट का जो क्रॉस कटिंग होती है उसका भी निशान लगा लिया। अब हम पट्टी की कटिंग करेंगे। तो पट्टी की कटिंग अस्तर वाले कपड़े में से हमको बस हुक की कट जो पट्टी होती है उसकी कट करेंगे और हम करेंगे कमर पट्टी की। तो वो मैं बाद में जैसे कपड़ा मैनेज करना होगा उसी हिसाब से मैं करूँगी, क्योंकि मेरे को नेक पे डिज़ाइन डालनी है तो उसके अकॉर्डिंग मैं करूँगी। अब हमने मेन फैब्रिक लिया। मेन फैब्रिक पे मैंने इस प्रकार से फोल्ड में करके और हाफ इंच का मार्जिन ऊपर के साइड, आर्म होल के साइड और साइड में रखते हुए इस प्रकार से इसको फोल्ड करके रख के कटिंग कर लिया। अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। तो बाजू की कटिंग के लिए इस प्रकार से हमने दोनों बाजू को सेट कर लेंगे पारी पारा और उसको हम कट कर लेंगे। हाफ इंच का मार्जिन दे के आपको कटिंग करना है फैब्रिक पर। अब हमको फ्रंट पार्ट की जब कटिंग करनी होती है तो फ्रंट पार्ट के लिए हम फैब्रिक को इस प्रकार से उल्टी साइड फैला लेंगे और दोनों आमने सामने इस प्रकार से रखेंगे। नीचे हमने एक इंच का मार्जिन रखा जो आगे हमारा फोल्ड हो जाएगा। और इस प्रकार से मेरे को कमर पट्टी अलग से नहीं लगानी, क्योंकि आगे वाले पार्ट में हम इसी फैब्रिक को ही फोल्ड कर देंगे, पीछे वाले पार्ट में हम स्टिच लगा के अंदर की साइड अस्तर को फोल्ड करते हैं तो वो पैक हो जाता है। तो स्टिचिंग की वीडियो जिनको भी देखनी है वो कमेंट करके बता देना, मैं स्टिचिंग की वीडियो भी पार्ट टू करके कंप्लीट करूँगी। तो ये हमारे दोनों पार्ट पीछे वाले और आगे वाले पार्ट कट हो गए हैं, स्लीव भी कटिंग हो गई है और सारे कटिंग हमारा यहाँ पे हो गया है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये जो फैब्रिक बचा है इसमें इसमें डिज़ाइन विज़ाइन बनाने के बाद तभी जो है पाइपिंग की कटिंग करूंगी। जिनको पाइपिंग की कटिंग और स्टिचिंग देखनी है वो मेरे चैनल पे अपलोड है वीडियो, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अब हम फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.